Hi everyone, welcome और welcome back to this YouTube channel NCERT solutions class 11th and 12th। यहाँ पर आपको सारे सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के NCERT सॉल्यूशंस प्रोवाइड करवाए जाते हैं। आज जो क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 5.7 है, जो कि chapter morphology in flowering plant से लिया गया है, एक्सरसाइज नंबर क्वेश्चन 7। ठीक है, सो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि describe the various type of placentation found in flowering plant. Exactly NCERT से क्वेश्चन आया है, बिल्कुल NCERT ने भी इसको एक्सप्लेन किया हुआ है प्लेसेंटेशन क्या होता है। प्लेसेंटेशन या सबसे पहले हमें बात करते हैं तो arrangement of arrangement of ovules over you know placenta. Placenta के ऊपर ओव्यूल्स जब अरेंज्ड होते हैं तो उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम क्या बोल देते हैं, प्लेसेंटेशन कह देते हैं। तो ये प्लेसेंटेशन आपके पास में पांच टाइप का होता है। सबसे पहले आपकी NCERT बोलती है that is a marginal placentation. Marginal placentation आपने कभी मटर में देखी होगी, तो मटर में किस तरीके के प्लेसेंटेशन होती है, मार्जिनल। That means मटर को ऊपर से छीलने वाला होता है, मतलब आपको पता होता है कि मटर को किस साइड से छीलना होता है, और दूसरी साइड में उसके एक मोटी सी रिज होती है। रिज मतलब एक मोटा सा पार्ट होता है जिसके ऊपर हमारे जो मटर लगे हुए होते हैं, राइट। तो उसके अपोजिट साइड से हम उसको छीलते होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है ना, जितने भी ओव्यूल्स लगे होते हैं वो कहाँ लगते हैं, वेंट्रल सूचर के ऊपर। तो जहाँ से वो मोटा वाला पार्ट होता है जहाँ पर ये आ, मटर लगे हुए होते हैं, that is called the ventral suture. तो हम इसको बोल सकते हैं दिस इज कॉल्ड दी एक, मतलब वो वेंट्रल सूचर जो होती है, इस वेंट्रल सूचर के ऊपर एक बहुत ही मोटी सी स्ट्रक्चर होती है, मोटी सी स्ट्रक्चर, that means कि उसको हम क्या बोल देते हैं, रिज बोल देते हैं। तो इस रिज के ऊपर क्या लगे हुए होते हैं, आपके मटर लगे हुए होते हैं, कुछ इस तरीके से, इस तरीके से मटर लगे हुए होते हैं। तो ये मार्जिनल होता है, मार्जिन के ऊपर लगे हुए हैं, मार्जिनल टाइप का मिलता है। तो ये कहाँ पर मिलेगा आपको पता ही है, एग्जाम्पल इसका हो जाएगा पी। नंबर टू पे आपके पास में आ जाता है एक और टाइप का प्लेसेंटेशन, वो होता है एक्साइल। एक्साइल प्लेसेंटेशन का मतलब होता है कि यार आपके पास में एक ओवरी होती है और उस ओवरी में बहुत सारे लॉक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पर आपके पास में ये ओवरी है, इसमें लॉक्यूल्स बनाए, मतलब इसमें कुछ कंपार्टमेंट्स बनाए हैं मैंने। इस कंपार्टमेंट्स के अंदर यहाँ पर बीचों बीच मैंने क्या लगाया, यहाँ पर प्लेसेंटा होती है बीचों बीच, और यहाँ पर आपके you know ovules लगे हुए होते हैं। तो एक्साइल टाइप का प्लेसेंटेशन होता है मल्टी लॉक्यूलर ओवरी के अंदर। लॉक्यूल का मतलब क्या होता है, कंपार्टमेंट्स, है ना। तो ये तीन कंपार्टमेंट्स बनाए हुए हैं मैंने मल्टी लॉक्यूलर ओवरी के अंदर, कुछ इस तरीके का आपको ये मिले, मिलेगा। और यहाँ पर आपके एग्जाम्पल हो जाता है बच्चों लेमन में, टमेटो के अंदर भी यही मिलता है। तो लेमन में, टमेटो में ये एक्साइल टाइप का प्लेसेंटेशन देखने को मिलता है। नंबर थ्री के ऊपर आपके पास में मिल जाता है पेराइटल, ठीक है। तो नंबर थ्री आपका हो जाएगा पेराइटल प्लेसेंटेशन। पेराइटल का मतलब होता है पेरिफेरी के ऊपर अगर ओवरी लगे, आ, मतलब ओव्यूल्स लगे हुए होंगे। तो let's suppose this is the ovary. Ovary हमेशा यूनिलॉक्यूलर होगी, लेकिन इस यूनिलॉक्यूलर में एक फॉल्स सेप्टम मिलेगा। तो यहाँ पर जो होता है ना, प्लेसेंटा लगी होती है, तो यहाँ पर आपकी ये ओव्यूल्स लगे हुए होते हैं कुछ इस तरीके से, है ना। कुछ इस तरीके से ओव्यूल्स जो होते हैं आपके पेरिफेरी के ऊपर लगे हुए होते हैं, ठीक है। ये आपके ओव्यूल्स यहाँ पर लगे हुए होते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो होते हैं ओव्यूल्स साइड में लगे हुए हैं, बीच में कुछ नहीं है। तो बीच में आपको लगता है ये यूनिलॉक्यूलर ओवरी है, बट ये होती नहीं है। इसमें एक फॉल्स सेप्टम मिलता है, फॉल्स सेप्टम को हम रेपलम बोलते हैं। तो ये क्या हो जाता है यहाँ पर, फॉल्स सेप्टम, इसको हम बोल देते हैं रेपलम, ठीक है, और ये साइड में पेरिफेरी पे लगा हुआ होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, सिंगल चैम्बर्ड ओवरी है, यानी यूनिलॉक्यूलर ओवरी है, लगती है यूनिलॉक्यूलर, लेकिन इसमें फॉल्स सेप्टम मिलता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हो जाता है बच्चों मस्टर्ड। मस्टर्ड ये पूरे के पूरे NCERT से उठाए गए एग्जाम्पल है। नंबर फोर के ऊपर आपके पास में आ जाता है पेराइटल के साथ साथ बेसल। बेसल ओवरी के अंदर क्या होता है कि आपका जो ओव्यूल होता है बिल्कुल बेस में प्रेजेंट होता है। कि लेट्स सपोज आपके पास में इस तरीके की ओवरी प्रेजेंट होती है, राइट, इस ओवरी के पास में यहाँ पर प्लेसेंटा होता है, इस प्लेसेंटा के ऊपर आपका ये ऐसे ओव्यूल लगा हुआ है, तो ये ओव्यूल इस तरीके से लगा हुआ होता है, आपके पास में एक ही ओव्यूल होता है, सिंगल ओव्यूल वो अटैच होता है। ये क्वेश्चन भी आ चुका है कि ऐसा कौन सा टाइप का प्लेसेंटेशन होता है जहाँ पर एक, एक ही ओव्यूल अटैच्ड होता है, तो ये एक ओव्यूल अटैच्ड होगा वो बेसल टाइप की प्लेसेंटेशन में मिलेगा, और इसका एग्जाम्पल हो जाता है आपके पास में मैरी गोल्ड, ठीक है। उसके बाद में पांचवा नंबर आपका आ जाता है फ्री सेंट्रल। फ्री सेंट्रल का मतलब होता है कि आपकी ओवरी के अंदर जो बीचों ही बीच आपके यहाँ पर क्या लगे हुए होते हैं, ओव्यूल्स लगे हुए होते हैं, बीचों बीच आपकी प्लेसेंटा होती है। तो सेंट्रल प्लेसेंटा यहाँ पर मिलती है फ्री सेंट्रल के अंदर, एंड इस, इसीलिए इसका नाम फ्री सेंट्रल है क्योंकि सेंट्रल में ही प्लेसेंटा मिलती होती है। इसके एग्जाम्पल जो होते हैं डाइएंथस एंड प्रिमरोज होता है, ठीक है, डाइएंथस भी इसी का ही एग्जाम्पल होता है, ठीक है। तो ये आपके पास में फ्री सेंट्रल का हो गया। तो इस तरीके से पांच टाइप के आपको, अ, मिल जाते हैं प्लेसेंटेशन इसके अंदर, right. So I hope so कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो, लगी हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना। Thank you.